गुड आफ्टरनून एवरीवन। जो आज का हमारा लेक्चर है वो है phytoremediation एंड इट्स mechanism या फिर टाइप्स। जो phytoremediation है वो बायोरेमिडिएशन का ही एक टाइप है। जो बायोरेमिडिएशन है वो एक ब्रॉड टर्म है जिसका मीनिंग होता है कि हम लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज़ करके अपने एनवायरनमेंट को क्लीन अप करेंगे, ठीक है। यानी कि फाइटो मतलब बायोरेमिडिएशन का मीनिंग है कि हम लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज़ करके एनवायरनमेंट को क्लीन करेंगे। लिविंग ऑर्गेनिज्म में फंजाई भी आती है, बैक्टीरिया भी आता है, ठीक है, और प्लांट भी आते हैं। तो बायोरिमीडिएशन में ही एक स्ट्रेटजी आती है जिसमें प्लांट का यूज़ करके हम अपने जो इन्वायरमेंट में पॉल्यूटेंट होते हैं उसका क्लीन करेंगे, उन पॉल्यूटेंट को क्लीन अप करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए इसे phytoremediation कहते हैं। प्लांट के द्वारा ही हम अपने जो इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन होते हैं उसको, उसका क्लीन अप करेंगे, इसीलिए इसको phytoremediation कहते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर बताया गया है ह्यूमन एक्टिविटीज़ जैसे कि agriculture, urbanisation and rapid industrial growth ने क्या किया, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होने लगा है इन सब चीज़ों की वजह से। इन इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन में क्या क्या इंक्लूड है, हैवी मेटल है, मेटलॉइड्स है, रेडियो एक्टिव कंपाउंड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इसके अलावा जो है फर्टिलाइज़र है, पेस्टिसाइड है, और जो इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज होते हैं, इंडस्ट्रियल अपने डिस्चार्ज छोड़ती है, वो सारे रिवर्स के अंदर आ जाते हैं या फिर सॉइल के अंदर आ जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें पॉल्यूटेंट में आती है, ठीक है। तो ये सारे पॉल्यूटेंट जो हमारे इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, इन पॉल्यूटेंट से या इन पॉल्यूशन से फाइट करने के लिए हम अपने प्लांट्स को यूज़ करते हैं ताकि हमारे एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन कम हो सके, इसीलिए इसको phytoremediation कहते हैं। यहाँ पर ये पूरी थ्योरी लिखी हुई है, इसे आप अपने एग्जाम में लिखिएगा। मैं आपको बस phytoremediation का ओवरव्यू दे रहा हूँ। ये थ्योरी आप लिखिएगा, काफ़ी अच्छी थ्योरी है और काफ़ी टाइम लगा के लिखी है मैंने। अब मूव करते हैं नेक्स्ट पे। देखो, phytoremediation is the environmental friendly green cost effective approach for, मतलब इन्वायरमेंट फ्रेंडली, मतलब इन्वायरमेंट को कोई भी नुकसान phytoremediation से नहीं होता है, ठीक है। बाकी कोई केमिकल या फिजिकल मेथड होता है, उससे अगर उस फिजिकल या केमिकल मेथड से हम अपने इन्वायरमेंट को क्लीन अप करें तो उससे इन्वायरमेंट को थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है, लेकिन phytoremediation से प्लांट, phytoremediation में प्लांट यूज़ करें तो इन्वायरमेंट को उससे कोई भी नुकसान नहीं होता है। उसके अलावा ग्रीन है, मतलब इन्वायरमेंट को फ़ायदा ही होता है उससे, कॉस्ट इफेक्टिव है, प्लांट सस्ते होते हैं, इसीलिए प्लांट का कॉस्ट इफेक्टिव यहाँ पे लिखा हुआ है for approach for the removal of inorganic pollutant, example copper, chromium, cadmium, lead, arsenic, nickel, ये सारे हैवी मेटल हैं, ठीक है। इसके अलावा और organic pollutant example volatile mono aromatic compound like benzene, toluene, और इसके अलावा क्या है, पी ए एच है इस, और पेस्टिसाइड है, डी डी टी है, पी सी बी है, इन सब का हाँ इन्वायरमेंट में ये सब सॉइल में अगर आ जाते हैं तो इनके रिमूवल के लिए phytoremediation टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा फाइटो इसके अलावा phytoremediation में और हैवी मेटल का बहुत पुराना रिलेशन चलता आया है, तो इसको देखते हैं। Heavy metal and metalloid are considered as a hazardous pollutant due to their toxic nature, wide spread distribution, resistancy to degradation. यानी जो हैवी मेटल होती है वो बहुत सारे सालों तक डिग्रेड ही नहीं होगी सॉइल के अंदर, ठीक है। और ये क्या होता है, हमारे फूड चेन के अंदर जाने लगती है, फूड चेन में जाती है तो ये हम ह्यूमन तक आ जाती है, जो काफ़ी ज़्यादा हार्म क्रिएट करती है ह्यूमन हेल्थ के लिए हैवी मेटल। तो हैवी मेटल के रिमूवल के लिए भी प्लांट का यूज़ होता है और phytoremediation टेक्नोलॉजी के द्वारा अगर इन्वायरमेंट में हैवी मेटल का पॉल्यूशन हो गया है तो उसे हम रिमूव कर सकते हैं। इसके बाद आती है mechanism of the phytoremediation. Phytoremediation की बहुत सारी मैकेनिज्म है, यहाँ पे मैं मेन मेन आपको मैकेनिज्म बताता हूँ phytoremediation की कौन कौन सी है, एक एक करके, ठीक है। सबसे पहले आता है हमारा phytoextraction. Phytoextraction एक सिंपल प्रोसेस है phytoremediation का, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो प्लांट होता है वो जो पॉल्यूटेंट है उसको, पॉल्यूटेंट जैसे कि हम हैवी मेटल या फिर कोई भी ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट मान सकते हैं, इसको सॉइल से एब्जॉर्ब करेगा और प्लांट अपनी बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट कर लेगा, वो अपनी बॉडी के अंदर ही उस पॉल्यूटेंट को रहने देगा, ठीक है। इस प्रोसेस को कहते हैं हम phytoextraction. मैं आपको जो phytoextraction का सबसे पॉपुलर एग्जांपल है वो है ब्रेसिका। इसके अलावा मेज़ भी phytoextraction में यूज़ होता है। मैं आपको ब्रेसिका के एग्जांपल से समझाता हूँ phytoextraction होता क्या है। एक जगह सॉइल है जो लेड है, लेड हैवी मेटल है या फिर कॉपर हैवी मेटल है, उससे पॉल्यूटेड सॉइल है, ठीक है। अब इस पॉल्यूशन को हमें रिमूव करना है सॉइल में से, ठीक। इसके लिए हम वहाँ पे क्या करेंगे, ब्रेसिका का प्लांट लगाएंगे। जब हम ब्रेसिका का प्लांट सॉइल के अंदर लगाएंगे तो वहाँ पे सॉइल के अंदर तो हैवी मेटल है, प्लांट अब वो जो हैवी मेटल है सॉइल के अंदर वो प्लांट के ऊपर क्या स्ट्रेस आ जाएगा, हमारा प्लांट स्ट्रेस में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि सॉइल सॉइल के अंदर हैवी मेटल है वो प्लांट के ऊपर भी थोड़ा सा स्ट्रेस देती है। जैसे ही प्लांट स्ट्रेस में आता है वो फाइटोजेलेटिन प्रोटीन को सिंथेसिस स्टार्ट हो जाती है उसके अंदर। ये जो फाइटोचेलेटिन प्रोटीन है ये सिस्टीन रिच प्रोटीन होती है, ठीक है। फाइटोचेलेटिन एक सिस्टीन रिच प्रोटीन है। ये क्या करती है, हैवी मेटल से बाइंड कर जाती है, ठीक। हैवी मेटल हमारे सॉइल के अंदर है, ये रूट में होती है तो ये उससे बाइंड कर जाती है हैवी मेटल से। जब ये हैवी मेटल से बाइंड कर जाती है तो जब ये जब ये फाइटोचेलेटिन हैवी मेटल जब फाइटोचेलेटिन हैवी मेटल से बाइंड कर जाती है, फिर क्या होता है, ये जो फाइटोचेलेटिन्स है ये हैवी मेटल के देखो चारों तरफ से उसे घेर लेती है, ठीक है। अब ये फाइटोचेलेटिन हैवी मेटल को ट्रांसफ़र कर देती है वैक्यूल के अंदर, ठीक। इससे क्या होता है, प्लांट के अंदर हैवी मेटल एक्यूमुलेट होती रहती है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं phytoextraction, ठीक है। phytoextraction भी अब दो तरीके का होता है, ये तो मैंने आपको बताया। एक होता है देखो कंटिन्यूअस phytoextraction, दूसरा होता है induce phyto extraction. Continuous phyto extraction में देखो प्लांट स्पीशीज जो नेचुरली phytoextraction की प्रोसेस करती हैं, जैसे कि ब्रेसिका मैंने आपको बताया, ठीक है। इसके अलावा एक होता है इंड्यूस, कहाँ गया इंड्यूस phytoremediation. इसमें क्या किया जाता है, phytoextraction प्रोसेस ये बहुत कम करती है, लेकिन इसे इन्हेंस किया जाता है with the help of chelating agent, जैसे कि ईडीटीए। तो ये जो ईडीटीए होता है ये एक चिलेटिंग एजेंट है। इसमें ये क्या करता है देखो, ये सॉइल के अंदर वही हैवी मेटल को चारों तरफ से बाइंड कर लेता है, घेर लेता है ईडीटीए, ठीक है। जैसे ही ईडीटीए ने हैवी मेटल को चारों तरफ से घेरा, सेम प्रोसेस होती है और ये हैवी मेटल भी रूट के थ्रू जाके वैक्यूल में एक्यूमुलेट हो जाती है। तो इसमें भी phytoextraction होता है, लेकिन इसमें इंड्यूस किया गया है with the help of chemical, जैसे कि ईडीटीए का यूज़ करके। इसके अलावा देखो इसमें बताया गया है, ये पूरी थ्योरी आप अपने पेपर में लिख लीजिएगा, काफ़ी अच्छी थ्योरी है। इसके अलावा लेमना एक प्लांट है, ठीक है, इसकी एक स्पीशीज़ का यूज़ करके आ, एक सॉइल के अंदर आर्सेनिक प्रेजेंट था, कंटेमिनेशन था आर्सेनिक का, तो 82% आर्सेनिक को रिमूव किया गया सॉइल से। इसके अलावा देखो कॉपर का भी रिमूवल किया गया प्लांट की हेल्प से, जो सॉइल के अंदर कॉपर प्रेजेंट था, ठीक, उस कॉपर को एक्सट्रैक्ट करने में प्लांट का यूज़ किया जाता है। और भी सारे जो हैवी मेटल्स हैं या फिर इसेंशियल मेटल हैं, उसको भी एक्सट्रैक्ट करने के करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्लांट का यूज़ किया जाता है। अब आता है हमारा phytodegradation, ठीक है। phytodegradation के अंदर क्या किया जाता है, जो पॉल्यूटेंट है सॉइल के अंदर उसे ब्रेक डाउन किया जाता है। ब्रेक डाउन कैसे होगा ये pollutant, with the help of plant की मेटाबॉलिक प्रोसेस के द्वारा हो सकता है, या फिर प्लांट की जो रूट है वो कोई एंजाइम प्रोड्यूस करेगी जिससे ये आ, जो हमारा पॉल्यूटेंट है ये ब्रेक डाउन होगा।
phytodegradation की जो प्रोसेस है वो मेनली होती है जो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट है उसको डिग्रेड करने के अंदर, क्योंकि जो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट है वही तो टूट सकते हैं, हैवी मेटल थोड़ी ना टूट जाएगी। तो हैवी मेटल को रिमूव करने में ये प्रोसेस यूज़ नहीं होती है, ये होती है खाली ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट को रिमूव करने में या उसको डिग्रेड करने में। रिमूव करने का मतलब वही हुआ कि पॉल्यूटेंट रिमूव हो गया सॉइल में, वो पॉल्यूटेंट टूट के लेस हार्मफुल फॉर्म के अंदर आ गया। पहले वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल था, अब उसे डिफरेंट, उसे डिफरेंट कंपाउंड में तोड़ दिया किसी एंजाइम, प्लांट के एंजाइम ने, तो अब वो लेस हार्मफुल हो गया। इसी को ही हम phytodegradation की प्रोसेस कहते हैं। अब देखो प्लांट की जो रूट है वो एंजाइम रिलीज़ करती है, जैसे डीहेलोजनेस हो गया, नाइट्रो रिडक्टेज हो गया, परऑक्सीडेज हो गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे एंजाइम रिलीज़ करती है जिससे ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट को डिग्रेड किया जाना पॉसिबल है। इस टेक्निक में ट्रांसजेनिक प्लांट यानी कि ट्रांसजेनिक प्लांट बताऊं तो आ, कोई भी प्लांट के अंदर कोई स्पेसिफिक जीन को इंट्रोड्यूस करवाई जाती है जिससे वो प्लांट किसी एक पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाता है। ठीक है, ट्रांसजेनिक टेक्नोलॉजी पे एक अलग से वीडियो बनी हुई है, आप देख लेना। ट्रांसजेनिक प्लांट का यूज़ करके, यहाँ पे सिंपली ऐसा समझ लो, ट्रांसजेनिक प्लांट का यूज़ करके भी जो है phytodegradation किया जाना पॉसिबल है। और सबसे ज़्यादा ट्रांसजेनिक प्लांट का ही यूज़ होता है phytodegradation में। यहाँ पर देखते हैं genetically modified yellow poplar plant, ठीक, ability to grow in plant tissue culture. Plant tissue culture में उसे ग्रो किया जाएगा जिस उसके अंदर कैपेसिटी है इतनी, जिसके अंदर होगा हाई मरकरी कंसंट्रेशन, जिसके अंदर मरकरी होगी। अब ये क्या करेगा, ये जो मरकरी की टॉक्सिक फॉर्म है प्लांट टिश्यू कल्चर के अंदर, उसको लेस हार्मफुल स्टेट में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, यानी कि जो ये genetically modified yellow poplar plant था, इसको कल्चर मीडिया के अंदर ग्रो किया, इस कल्चर मीडिया के अंदर हैवी मेटल में मरकरी डाल दी गई। मरकरी की हाई डोज थी यहाँ पर, जो बहुत ज़्यादा हार्मफुल स्टेट में थी मरकरी। ठीक है, इस हार्मफुल स्टेट मरकरी को, ये हार्मफुल स्टेट है मरकरी की, इसको लेस हार्मफुल स्टेट में कन्वर्ट कर दिया गया प्लांट के द्वारा। ठीक है, इसके अलावा देखो निकोटियाना प्लांट है, यहाँ पर निकोटियाना प्लांट है जिसका यूज़ किया जाता है bio remediation of the T N T. T N T के लिए आ, को सॉइल से डिग्रेड करने में निकोटियाना प्लांट का यूज़ किया जाता है। इसमें क्या हेल्प करता है, देखो N F S L nitro reductase G मतलब एंजाइम का इसमें इंपॉर्टेंट रोल होता है जो रूट में सिंथेसाइज होता है। ठीक, ये एंजाइम टी एन टी को डिग्रेड कर देता है।
इसके अला, इसके अलावा जो रेड मैंग्रोव हैं वो एसोसिएशन शो करते हैं bit with the with P G P R plant growth promoting rhizobacteria के साथ, जैसे कि सूडोमोनास और बैसिलस स्पीशीज। इस, इससे क्या होता है, इसके अंदर कैपेबिलिटी होती है डिग्रेडेशन करने की, किसको, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन को, ठीक है, डिग्रेड कर देता है, क्योंकि ये जो प्लांट है रेड मैंग्रोव ये एसोसिएट एसोसिएटेड है बैक्टीरिया के साथ, तो फिर ये बैक्टीरिया हेल्प करता है पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन को डिग्रेड करने में। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है phytovolatization. phytovolatization की जो प्रोसेस होती है उसमें क्या होता है, देखो जो प्लांट है वो सॉइल से हार्मफुल फॉर्म के अंदर, मतलब बहुत सारे हार्मफुल टॉक्सिक केमिकल को अपने अंदर लेगा, ठीक है, एक्यूमुलेट करेगा या फिर एब्जॉर्ब करेगा। प्लांट ने क्या किया, जो हमारा phytovolatization के अंदर देखो क्या होता है, जो प्लांट होता है वो सॉइल से हार्मफुल फॉर्म है जो हमारे पॉल्यूटेंट की वो एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। अब वो क्या करेगा, उसको लेस टॉक्सिक फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करेगा प्लांट पॉल्यूटेंट को, ठीक है। उसने सॉइल से जब पॉल्यूटेंट लिया तो वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक था, अब उसने अपने अंदर प्रोसेसिंग की उस हार्मफुल पॉल्यूटेंट की और उसे लेस टॉक्सिक फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिया प्लांट ने। अब वो प्लांट क्या करेगा, उस लेस टॉक्सिक फॉर्म वाले पॉल्यूटेंट को अपनी लीफ के द्वारा रिलीज़ कर देगा, ठीक है। ये होता है phytovolatization के अंदर। इसका एग्जांपल्स दे रखे हैं, आप उसे पढ़ लीजिएगा, इतना डिटेल में लिखने की जरूरत नहीं होती, बस इतना ही लिखा जाता है इसकी डेफिनेशन। डेफिनेशन में क्या है, phytovolatization is a process plant uptake the pollutant from the contaminated site with the help of their root and convert the more toxic element into the less toxic form with within the plant and release in the atmosphere with the help of uh, अपनी लीफ के द्वारा उसे रिलीज़ कर देता है, ठीक है। यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे रखे हैं, आप इन एग्जाम्पल को अपने पेपर में लिख दीजिएगा। अगर आप एमएससी में हो तो आप ज़रूर लिखिएगा, बीएससी में खाली डेफिनेशन तक चलता है। ये काफ़ी डिटेल में लिखा हुआ है phytoremediation की प्रोसेस को, तो आप इतनी डिटेल में ना लिखो, ठीक। रिसर्च पेपर को पढ़कर यहाँ पर लिखा गया है, इसलिए इसमें इटल करके लिखे हुए हैं, ये सारे रिसर्च पेपर के नेम हैं। तो आप बस खाली डेफिनेशन लिखना अगर आप बीएससी लेवल में हो, किसी एक आध का डिटेल में लिख दीजिएगा, वरना इतनी ज़रूरत नहीं होती है। rhizofiltration की जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है राइजो, ये rhizofiltration. rhizofiltration अभी तक जो आपने पढ़ा phytoextraction, phytovolatization और phytodegradation, वो सारे सॉइल के अंदर थे।
सॉइल के अंदर कोई अगर कंटेमिनेशन है तो उसे रिमूव करने में यूज़ हो रहा था phytoextraction process, phytodegradation process, phytovolatization process. लेकिन वाटर के अंदर कंटेमिनेशन है उसे हमें रिमूव करना है तो उसके लिए rhizofiltration टेक्निक्स का यूज़ किया जाता है। rhizofiltration के अंदर क्या होता है, प्लांट की जो रूट होती है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जो प्लांट की रूट होती है उसके द्वारा वाटर के अंदर जो पॉल्यूटेंट होता है उसको एब्जॉर्ब या एड्जॉर्ब्ड किया जाता है। यहाँ पर प्लांट एब्जॉर्ब का मीनिंग है कि उसने प्लांट की जो रूट है उसने पॉल्यूटेंट को अपने अंदर ले लिया, ठीक है, एब्जॉर्प्शन कर लिया पॉल्यूटेंट का। और यहाँ पे एड्जॉर्ब का मीनिंग है कि जो प्लांट की रूट है उसके सरफेस पे आके वो रुक जाता है, उसके सरफेस से इंटरेक्ट करता है। प्लांट की रूट की जो सरफेस है ना उससे पॉल्यूटेंट इंटरेक्ट करता है और उसकी जो अवेलेबिलिटी है पानी के अंदर वो कम हो जाती है, ठीक। इसका यानी कि अवेलेबिलिटी कम करने का मीनिंग है पानी से हैवी मेटल की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है। अगर हैवी मेटल हमारी प्लांट रूट के साथ इंटरेक्ट कर ले या फिर इंटरेक्ट कर ले यानी कि एब्जॉर्ब हो जाए या फिर उसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाए, ठीक है, तो पानी के अंदर हैवी मेटल की जो अवेलेबिलिटी है या जो उसकी कंसंट्रेशन है वो कम हो जाएगी। अब कम हो गई हैवी मेटल की कंसंट्रेशन वाटर के अंदर कम करने की ज़रूरत क्या है ये समझते हैं, क्योंकि जो हैवी मेटल होती है वो फूड चेन के अंदर आ, बहुत ज़्यादा डैमेज कॉज करेगी। जो मतलब ऑर्गेनिज्म होंगे ना उनके अंदर डैमेज कॉज करती है, तो वाटर के अंदर भी लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं तो उनमें भी डैमेज हो जाएगी, तो उसको रिड्यूस करने में इंपॉर्टेंट रोल होता है rhizofiltration प्रोसेस का, अगर हैवी मेटल हमारे वाटर के अंदर आ गई तो, ठीक है। यहाँ पर भी उसके एग्जाम्पल दे रखे हैं बहुत सारे, आपको एक एग्जाम्पल पढ़कर लिख लीजिएगा, सिंपल है बहुत। अब जो नेक्स्ट है वो है phytostabilization की प्रोसेस। इसमें क्या करते हैं, प्लांट इनहिबिट करता है मोबिलिटी को। जो अब जो हमारी नेक्स्ट है वो है phytostabilization. इस प्रोसेस में क्या होता है, जो प्लांट है वो इनहिबिट करता है मोबिलिटी एंड रिस्ट्रिक्शन करता है बायो अवेलेबिलिटी, ठीक है, बायो अवेलेबिलिटी और मोबिलिटी को इनहिबिट करता है जो भी हमारी हैवी मेटल होती है, जो कंटेमिनेशन होता है सॉइल के अंदर वो। ये जो प्रोसेस है सॉइल के अंदर वाइडली यूज़ की जाती है प्लांट और वाटर के अंदर कम यूज़ की जाती है, ठीक है। इस प्रोसेस इस प्रोसेस को अभी डिटेल में बताता हूँ मैं आपको।
सॉइल के अंदर जो प्लांट होता है, प्लांट की रूट होती है, वो रूट जो होती है इंटरेक्ट करती है प्लांट ग्रोथ प्रमोटिंग बैक्टीरिया के साथ, ठीक है, या फिर क्या करती है माइक्रोराइजा के साथ। माइक्रोराइजा नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाता है सॉइल के अंदर, तो वो इनहिबिट करता है और मतलब आ, उसके मूवमेंट को, हैवी मेटल की या पॉल्यूटेंट के मूवमेंट को रोकता है ये माइक्रोराइजा, क्योंकि नेट लाइक स्ट्रक्चर होता है ना इसका, तो वो उसकी बायो अवेलेबिलिटी को कम कर देता है सॉइल के अंदर, और हैवी मेटल या पॉल्यूटेंट को सॉइल के एक जगह से दूसरी जगह मूव होने से रोकता है, क्योंकि माइक्रोराइजा का एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बना होता है। इसके अलावा प्लांट का जो रूट होता है वो रूट एक्सुडेट को सिक्रीट करता है। रूट एक्सुडेट क्या होता है, बहुत सारे केमिकल रिलीज करती है प्लांट रूट सॉइल के अंदर। ये जो रूट एक्सुडेट है ये केमिकल होता है, मतलब आ, थोड़ा सा चिपचिपा होता है। तो ये जो चिपचिपा वाला केमिकल मतलब है जो प्लांट रूट सिक्रीट कर रही है, इसमें वेरियस मॉलिक्यूल होते हैं जो पॉल्यूटेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं। जब वो इंटरेक्ट करते हैं तो वो प्लांट रूट के साथ ही बंध जाते हैं और सॉइल के अंदर मूव नहीं कर पाते हैं। तो इससे भी बायो अवेलेबिलिटी कम हो जाती है पॉल्यूटेंट की सॉइल के अंदर, ठीक है। यहाँ पर यही इसके एग्जाम्पल दे रखे हैं ये फाइटोस्टेबिलाइजेशन के, जिसमें से आप एक आध लिख लीजिएगा, बस बनना डेफिनेशन काफ़ी है, आप बस यही डेफिनेशन लिख दीजिएगा, ठीक है।